हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। और देखिए, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि bteup में जो सेमेस्टर एग्जाम्स होते हैं, बोर्ड के एग्जाम्स होते हैं, उनमें जो copy मिलती है उसको उसका front page किस प्रकार से भरा जाना चाहिए, क्या सही तरीका है front page भरने का, क्योंकि यही वो चीज़ है जिसकी वजह से कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है और आपकी absent लिख के आ जाती है, या फिर आपके मार्क्स नहीं लिखे जाते हैं मार्कशीट में, या फिर MW लिख के आ जाता है जिसको मार्क्स वेटिंग कहते हैं। तो ये सारी समस्याएँ जो है कभी-कभी वो front page में आ, कोई गलती हो जाती है, उसी वजह से हो जाती हैं। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ढंग से आ, किस तरह से आपको अच्छी तरह से copy का फर्स्ट front page भरना है, ताकि और सारी समस्याएँ जो है ना हो। पता लगा आपने अंदर काफ़ी मेहनत करी copy में, सारा कुछ करके आए और मार्क्स जो है वो चढ़े ही नहीं आपके मार्कशीट में। तो वो कभी-कभी रोल नंबर में कुछ मिस्टेक हो जाती है या आ, कोई और मिस्टेक हो जाती है, जिस वजह से ये ऐसा हो जाता है। तो सबसे पहले हम copy का ओवरव्यू देंगे आपको, फिर कैसे भरना है वो बताएंगे, और फिर उसके बाद लास्ट में हम आपसे डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं, जो निर्देश हैं, जिनको फॉलो करना चाहिए ये front page भरने में। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे अ copy लिखा हुआ है, ए copy, इंग्लिश में ए copy बोलेंगे, अगर हिंदी में बोलेंगे तो अ copy. लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि अ copy लिखने का ये मतलब नहीं है कि आपको ब copy भी मिलेगी। ब copy का प्रोविज़न जो है वो ख़त्म कर दिया गया है प्राविधिक शिक्षा परिषद में, यूपीबीटी में, और इस वजह से केवल ए copy में ही इतने सारे पेज होते हैं कि आप अपना पूरा पेपर इसी में दे सकते हैं। तो इसलिए जिन बच्चों की आदत है कि खूब छोड़ छोड़ के लिखते हैं पेज जगह को, तो वो इस आदत को सुधार लें अपनी। एक ही copy जो है इसमें आपको 36 पेज मिलेंगे, उन्हीं में आपको सब कुछ लिखना है। 36 में से एक तो front page निकल ही जाएगा, 35 पेज बचेंगे बस। तो प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश यहाँ पे लिखा हुआ है, और साइड में ये मैंने जो पेज बनाया है ये टाइप करके बनाया हुआ है ये, तो इस तरह इसी तरह की copy आपको मिलेगी। यहाँ पर कोने में छेद छेद करके जैसे लिखा रहेगा यूपीबीटी होल करके, जैसे बोर्ड की copy में भी आपने देखा होगा टेंथ ट्वेल्थ में copy में छेद करे रहते हैं, उनसे लिखा रहता है, उसी तरह से यहाँ भी लिखा रहेगा। यहाँ पर राइट साइड में देखेंगे तो उत्तर पुस्तिका क्रमांक लिखा होगा एक, यहाँ पर एक पूरा नंबर लिखा रहता है 2456 जो भी लिखा होगा। यहाँ पर हमने उसकी जगह पे 000 कर दिए हैं। ज़्यादातर ये 7 अंकों का होता है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे 70 लिख दिए हैं। उसके बाद देखिए एंट्रीज़ जो बच्चे को भरनी होती हैं वो ये है कि पहला है पाठ्यक्रम का नाम और दूसरा है कक्षा, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठम और ये अंतिम वर्ष। तो जो भी आपका है सेमेस्टर, वो सेमेस्टर कक्षा यहाँ पे लिखी जाएगी। और फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए अनुक्रमांक लिखना है, अंकों में इसमें लिखा जाएगा। ये डिजिट, ये बॉक्सेस दिए हुए हैं और शब्दों में भी लिखने के लिए बॉक्सेस दिए हुए हैं। चौथा पॉइंट है विषय, कौन से विषय का exam है। और पांचवा है प्रश्न पत्र संख्या, आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसमें लिखा होगा कोई नंबर, वो कोड यहाँ पर आपको लिखना पड़ता है।
यहाँ तक स्टूडेंट भरता है। उसके बाद प्रमाणित किया जाता है कि मैंने उपरोक्त एक से पाँच तक की प्रविष्टियाँ का सत्यापन प्रवेश पत्र से कर लिया है और ये मतलब लाइन के बाद कक्ष निरीक्षक के हस्ताक्षर हो जाते हैं। कहने का मतलब है कक्ष निरीक्षक यहाँ पे अगर हस्ताक्षर कर रहा है, इन्विजिलेटर अगर यहाँ पे हस्ताक्षर कर रहा है, तो इसका मतलब है उसने सारी ये प्रविष्टियाँ जो हैं भली भांति चेक कर ली हैं प्रवेश पत्र के हिसाब से। तो कहने का मतलब है अगर आपने मान लिया सपोज़ करिए रोल नंबर भरने में गलती कर दी है, तो भी यहाँ पर इन्विजिलेटर की ड्यूटी बनती है कि वो ये चेक करें कि आपका रोल नंबर सही है या नहीं। लेकिन बात वही है कि हर कोई जल्दी जल्दीबाजी या कहीं भी ह्यूमन एरर हो सकती है, इसलिए आपको अपना एंट्री भरने में खुद ही ध्यान रखना है, किसी दूसरे के भरोसे नहीं रहना है आपने। तो चलिए अब हम बता देते हैं आपको कि ये एंट्रीज़ कैसे भरनी है। जो उत्तर पुस्तिका क्रमांक है इसको आपको अटेंडेंस शीट में भरना पड़ता है। एक उपस्थिति तालिका आती है, वो इन्विजिलेटर आपको देंगे वहीं पे क्लास में, exam हॉल में, और उसमें आपको ये उत्तर पुस्तिका क्रमांक भरना पड़ता है। ये सबूत होता है इस बात का कि आपको exam भरने के लिए कौन सी copy दी गई थी। कल को अगर मान लिया सपोज़ आपका result नहीं आता है या आपका MW लग जाता है या आपको absent दिखा दिया जाता है, exam देने के बाद भी आपको अगर absent दिखा दिया जाता है, तो आप कोई अटेंडेंस शीट ही ये सबूत बनेगी जा करके कि आपने exam दिया था। तो इसलिए अटेंडेंस शीट को बिल्कुल ज़रूर ज़रूर से ज़रूर ढंग से भरें और ये नंबर ज़रूर उसमें लिखना चाहिए कि इससे ये साबित हो जाता है ना ये copy आपने कंज्यूम की है, ये copy आपके द्वारा उपयोग की गई है। अब देखिए पाठ्यक्रम का नाम, तो जैसे मान लीजिए सपोज़ करिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के छात्र हैं आप, तो आप यहाँ पर जो है पाठ्यक्रम के नाम के आगे इस तरह से आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग बस इतना लिख देना है आपने। इंजीनियरिंग चाहे पूरा लिख दें चाहे सर्कल बना दें, वो मर्जी आपकी। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मतलब लिखने वाले को समझ में आ जाए। उसके बाद कक्षा जो है वो आपकी, अब देखिए किस सेमेस्टर में है, तो प्रथम है, द्वितीय है, तृतीय है, चतुर्थ है या जो भी है। तो मान लीजिए सपोज़ प्रथम सेमेस्टर में है, तो यहाँ पे आप प्रथम सेमेस्टर इस तरह से आप इसको लिख देंगे यहाँ पे। तो पाठ्यक्रम का नाम हो गया, कक्षा हो गई आपकी। अब इसके बाद बारी आती है अनुक्रमांक की। अनुक्रमांक आपके प्रवेश पत्र पे होगा और ये ध्यान रखिए एनरोलमेंट नंबर अलग चीज़ होती है, वो तीनों साल सेम रहता है, लेकिन जो रोल नंबर है वो आपको हर exam में बदलता रहता है। तो जैसे मान लिया किसी स्टूडेंट का रोल नंबर जो है वो कुछ इस तरह से है, मान लिया double two five four three zero three two two one double zero three, ये मान लिया सपोज़ किसी का रोल नंबर है। तो हालांकि रोल नंबर से भी आप कुछ थोड़ी बहुत पहचान कर सकते हैं। ये जैसे डबल टू हो जाता है कि किस ईयर में ये दे रहा है, जैसे 2022 में दे रहा है पेपर। 5430 ये आपका सेंटर कोड हो जाता है, इससे सेंटर को पहचाना जा सकता है। 322 जो है वो आपका सब ब्रांच कोड हो जाता है, जैसे सिविल का बच्चा है 322।
सिविल के जितने भी बच्चे होंगे उनमें थ्री टू टू ज़रूर आएगा सिविल इंजीनियरिंग वाले। मैकेनिकल में जैसे थ्री फोर थ्री आएगा, इलेक्ट्रिकल में थ्री टू एट आएगा, वो आप चेक कर लीजिएगा बाद में। और ये one double zero three, one का मतलब है फर्स्ट सेमेस्टर का बच्चा है, और फिर थ्री का मतलब है तीसरे रोल नंबर पे है, तीसरे नॉमिनल रोल में इसका क्रमांक तीसरे नंबर पे है। तो ये अनुक्रमांक के बारे में बात होती है। अब शब्दों में इसे लिखना है तो शब्दों में आप कैसे लिखेंगे, इसमें आप दो है तो दो लिख दें, इस ये दो है तो इसको दो लिख दें, ये पाँच है तो इसको पाँच लिख दें, चार है तो इसको चार लिख दें। ऐसा नहीं करना है कि आपने वो इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार वो करके और करोड़ अरब खरब में लिख रहे हैं पूरा, ऐसा नहीं है। जो बॉक्स है वो उसके नीचे भी बॉक्स दिया हुआ है, जो ये बॉक्स है इसके नीचे इसका बॉक्स है, इसके नीचे इसका बॉक्स है। तो ये थ्री है तो इसके नीचे तीन लिख दें, इंग्लिश मीडियम वाले थ्री थ्री इस तरह लिख सकते हैं। यहाँ पर जैसे शून्य लिख दिया आपने, यहाँ पे तीन लिख दिया, यहाँ पे दो लिख दिया, दो लिख दिया, एक लिख दिया, ये शून्य लिख दिया, शून्य लिख दिया और ये तीन लिख दिया। इससे फ़ायदा क्या होता है? इससे फ़ायदा ये होता है कि जैसे मान लीजिए सपोज़ करिए आपकी राइटिंग थोड़ी गड़बड़ है और आपने यहाँ पे थ्री बनाया या एट बनाया, पता नहीं लग रहा है, तो उस केस में जो है वो यहाँ पर जो तीन है उससे एग्जामिनर देख लेगा और इस तरह से आपके result जारी करने में, मार्क्स चढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इसलिए ये एक डबल सिक्योरिटी हो जाती है एक तरह से कि आपका रोल नंबर हमेशा सही रहे। इसको हमेशा चेक कर लेना चाहिए। बच्चे क्या करते हैं कि पुराना कोई उनको रोल नंबर मालूम है या क्लास का रोल नंबर मालूम है, पता लगा उन्होंने लास्ट में फोर्टी सिक्स लिख दिया आप क्लास का रोल नंबर, पता लगा एडमिट कार्ड में ये नंबर लिखा है और अब वो अपना क्लास का लिखा है। बाद में एक बार copy चली गई, फिर इसका कोई वो तोड़ नहीं रह जाता है, फिर तो मतलब आपका result गड़बड़ होना तय हो जाता है। फिर उसके बाद आप लेटर भिजवाएंगे कॉलेज से कि हमने ये exam दिया था, हमारा ये हो गया था, वो हो गया था, वो फिर बाद के प्रोसेस में बहुत टाइम लगता है, कभी-कभी सही हो पाता है, नहीं हो पाता, देर लगती है। इसके बाद देखिए विषय, विषय मान लीजिए सपोज़ करिए फिज़िक्स का पेपर दे रहे हैं आप, तो अप्लाइड फिज़िक्स यहाँ पे लिख देंगे, अप्लाइड फिज़िक्स और फर्स्ट, ये आपने लिख दिया यहाँ पे। प्रश्न पत्र संख्या, अब इसकी मुझे याद तो नहीं है, लेकिन सपोज़ मान लेते हैं बीस बयालीस ए है, तो ये इसका बीस बयालीस ए, ये इसका प्रश्न पत्र कोड लिख दिया। ये आपको कहाँ पे मिलेगा? ये आपको मिलेगा जा कर के आपके क्वेश्चन पेपर जो मिलता है उस पर मिलेगा जा कर के, तो वहाँ से आप इसे कर देंगे। अब exam जब इतना आप भर लेंगे copy मिलने पे, ये सब दस पाँच दस मिनट का काम होता है। आपको क्वेश्चन पेपर स्टार्ट होने से पहले ही copy मिल जाती है, आप इतनी देर में ये भर दें। उसके बाद जब आपके पास एग्जामिनर आएंगे तो वो उनको करना तो ये चाहिए कि आपसे एडमिट कार्ड मांगें और एडमिट कार्ड मांगने के बाद फिर वो उसको देखें कि आ, सारे एंट्रीज सही हैं कि नहीं, और उसके बाद ये सब ऐसे चेक करके और फिर वो यहाँ पे इस अपने इस तरह से साइन कर देंगे। डेट डालना चाहें तो वो डेट डाल देंगे, जैसे आज की डेट है जो भी है वो डाल देंगे यहाँ पे। तो इस तरह से आपकी copy जो है वो front page आपका कंप्लीट हो जाएगा।
अब बात करते हैं, कुछ निर्देश हैं, परीक्षार्थी इन निर्देशों का ध्यानपूर्वक पढ़ लें। तो इसके ये निर्देश मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ इनके बारे में, तो आपको थोड़ा सा जो है वो और क्लियर हो जाएगा। पहला है, प्रश्न पत्र प्राप्त होते ही यह जांच कर लें कि आपको सही प्रश्न पत्र हल करने के लिए दिया गया है जिसकी परीक्षा निर्धारित है। साथ ही ये भी जांच कर लें कि इस उत्तर पुस्तिका में कवर पेज सहित 36 पृष्ठ हैं। अंतर होने पर तुरंत कक्ष निरीक्षक को सूचित करें। देखिए, ये छोटे-छोटे अक्षरों में लिखा हुआ है, हो सकता है आपको साफ ना दिखाई दे रहा हो, तो आप रेजोल्यूशन बढ़ा लेंगे वहाँ पे स्क्रीन में जा कर के यूट्यूब पे, और इस रेजोल्यूशन बढ़ा लें तो आपको ये साफ दिखने लगेगा। तो पहला तो है क्वेश्चन पेपर जो आपको देने आए हैं वही क्वेश्चन पेपर मिला है। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक कमरे में इलेक्ट्रिकल के भी बच्चे बैठे हैं, सिविल के भी बच्चे बैठे हैं, मैकेनिकल के भी बैठे हैं, पता लगा इलेक्ट्रिकल वाले को सिविल का पेपर मिल गया, उसने उसी को सॉल्व करना शुरू कर दिया। तो ये चेक करना आपकी ड्यूटी है कि आपको जो क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने आए हैं वही क्वेश्चन पेपर आपको मिले। और उसके बाद इस जो copy है इसमें 36 पेज हैं, तो वो 36 पेज कवर पृष्ठ मिला करके, तो ये आपको गिनना पड़ेगा, गिन लेना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर मान लिया सपोज़ करो exam देते देते बीच में मान लिया सपोज़ 36 की बजाय आपकी copy में 30 पेज निकले, तो आ ये माना जाएगा कि 6 पेज आपने गायब कर दिए हैं उसके अंदर से। तो ये चीज़ आप अपने अगेंस्ट में ना जाने दें, पेजों को गिन करके ज़रूर रखें इस चीज़ का। यदि किसी परीक्षार्थी के पास अथवा उसकी सीट के आसपास कोई अनधिकृत सामग्री पाई जाती है तो परिषद के नियमों के अनुसार उसके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। आपकी सीट के आसपास भी कुछ नहीं होना चाहिए, मतलब ये ध्यान दे लें आप इधर उधर अपने पीछे आसपास की आ, कोई कागज़ का टुकड़ा किसी और ने तो नहीं फेंक रखा है, क्योंकि फिर आप ये साबित नहीं कर पाओगे कि आपने नहीं फेंका था। तो इसलिए अपने आप ये जिम्मेदारी है कि आसपास भी आपके जो है, आपके पास तो ना ही हो और आसपास भी आपके नहीं होना चाहिए। तीसरा है, उत्तर पुस्तिका के प्रत्येक पन्ने पर दोनों ओर लिखें और रफ कार्य हेतु उपयोग किए जाने वाले पन्ने पर रफ कार्य लिखकर काट दें। देखिए, मैथ्स के पेपर में अक्सर बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है कि हर लेफ्ट पेज छोड़ना है, ऐसा नहीं है। आप जिस पेज पे करना चाहें, जैसे 3-4 पेज कर लिया आपने, फिर आपको ज़रूरत पड़ रही है रफ पेज की, तो एक रफ पेज बना लिया आपने लेफ्ट वाला और उसको बाद में रफ लिख के काट दिया। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि हर पेज पे लेफ्ट रफ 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 बना ही देना है, फिर तो आप पता लगा पे, पेज ही कम पड़ जाएंगे, 36 पेज की copy 18 ही पेज की बचेगी आपके लिए। तो इसलिए ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। एक प्रश्न के सभी खंडों के उत्तर एक ही क्रम में दें। यदि एक प्रश्न के खंडों के उत्तर अलग-अलग प्रश्नों पर दिए गए हैं जिसके कारण उनका मूल्यांकन परीक्षक द्वारा नहीं किया जाता है, तो उसका उत्तरदायित्व तो परीक्षार्थी का होगा। ये पॉइंट है जिस जो कंट्रोवर्शियल होता है और इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो भी एक बनाऊंगा अगर आप कहेंगे तो। इसमें जैसे ऐसा होता है कि जो आपको आता है, कैसे जैसे कहते हैं ना कि जो आपको आता है पहले कर लो, जो बाद में ये वो, लेकिन इसमें जो है वो यही बात होती है कि एक ही क्रम में दें। अगर आप क्रम को गड़बड़ करते हैं और अगर वो नहीं चेक होता है तो इस केस में उत्तरदायित्व तो आपका ही होगा।
तो इसलिए ये पॉइंट जो है वो कंट्रोवर्शियल है और मैं भी इसी के पक्षधर रहता हूँ कि इसी क्रम में, एक ही क्रम में सब क्वेश्चंस का आंसर दें। जैसे तीसरा क्वेश्चन उठा लें आप पहले, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आप तीसरा उठा लो, चौथा उठा लो, लेकिन चौथे के फिर सारे पार्ट एक क्रम में कर दो। पांचवा क्वेश्चन ले लो तो पांचवे के सारे पार्ट एक क्रम में कर दो, फिर दूसरा ले लो तो दूसरे के सारे पार्ट एक क्रम में कर दो। ये नहीं करना चाहिए कि दूसरे का तीसरा पार्ट अभी कर रहे हैं और दूसरे का सी डी पार्ट लास्ट में करा जाके और दूसरे का ए पार्ट फिर बीच में कहीं करा, ये नहीं करना चाहिए। तो अगर आप कहेंगे तो मैं इसके ऊपर सेपरेट एक वीडियो बना दूंगा। पांचवा है, परीक्षा कक्ष में मोबाइल लाना वर्जित है। कैलकुलेटर का उपयोग केवल उन्हीं प्रश्न पत्रों में किया जाएगा जिनमें अनुमति प्रदान की गई है। तो कैलकुलेटर किन किन पेपर में होता है, मैंने यूपीबीटी रूल्स नाम से एक प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उसमें जा कर के देख सकते हैं, वहाँ पर आपको मिल जाएगा इससे रिलेटेड वीडियो। उत्तर पुस्तिका के कवर पृष्ठ के स्तंभ एक से पाँच तक की सभी प्रविष्टियों की पूर्ति परीक्षार्थी द्वारा किया जाना अनिवार्य है। ये जो एक से पाँच तक की एंट्रीज हैं ये सब आपकी जो है वो परीक्षार्थी ही करेगा। ये ऐसा नहीं हो सकता कि इन्विजिलेटर से बोले स्टूडेंट कि आप भर दो, आप टीचर नहीं भरेगा, ये बच्चे को ही भरना ज़रूरी है। तो इस तरह से ये front page जो है वो इस भरा जाता है और अगर आपने इसे सही भर लिया तो फिर यकीन मानिए कि आपके कोई और समस्या उत्पन्न नहीं होगी। ख़ास तौर पे लास्ट की ये जो डिजिट्स हैं ये बिल्कुल साफ़ सुथरी भरी जानी चाहिए। कभी कभी क्या करते हैं बच्चे वन ज़ीरो ज़ीरो गलती से एट लिख दिया और फिर उसी एट को यहाँ भी एट लिख आठ लिख देते हैं। ऐसी गलती कभी ना करें। अगर आपका रोल नंबर वन ज़ीरो ज़ीरो थ्री है, थ्री बनने में मान लिया वो एट जैसा हो गया, तो आप यहाँ पे तीन लिखें कम से कम, ताकि एग्जामिनर को कोई कन्फ्यूज़न न रहे कि ये किसकी copy है। और इसीलिए मैं सजेस्ट करता हूँ कि एक बार लास्ट में जहाँ पे आप पेपर ख़त्म कर रहे हैं वहाँ पे भी अपना रोल नंबर ज़रूर डाल दें, ताकि अगर यहाँ पे गड़बड़ हो जाए रोल नंबर तो कम से कम वहाँ से पीछे जा कर के एग्जामिनर जो है वो इस चीज़ को देख सके। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में यही बताना था। मुझे उम्मीद है कि आपको कैसे front page भरना है ये बिल्कुल क्लियर पता लग गया होगा। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, पसंद आया है तो लाइक करें, दोस्तों में भी शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ ही साथ अगर व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं आप हमारे तो हमें seven three seven six two nine two four two four पर अपना नाम, ब्रांच, क्लास और सेमेस्टर लिख कर भेजें, ताकि हम आपको अपने रिस्पेक्टिव ग्रुप्स में ऐड कर दें। गर्ल्स के लिए अलग ग्रुप्स हैं, बॉयज़ के लिए अलग ग्रुप्स हैं, तो इसलिए उनमें इंफॉर्मेशन देना और आसान हो जाता है और फास्ट हो जाता है। और इसी के साथ फिर मैं इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी और टॉपिक पे अगर वीडियो चाहिए तो इसमें कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, हम exam से रिलेटेड उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और साथ ही साथ मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल पर जाकर के यूपीबीटी रूल्स नाम से एक प्लेलिस्ट है, उसको ज़रूर देखें। उसमें जितने भी वीडियो हैं, मोर देन फिफ्टी वीडियोज़ हैं, वो आपके पूरे तीन साल के पढ़ाई में जगह जगह पर काम आएंगे आपको। हालांकि पूरे चैनल में ही सब चीज़ें काम की हैं, लेकिन वो उनमें जो है रूल्स समझने में बच्चों को ज़्यादा दिक्कत होती है, तो इसलिए आप उन रूल्स को पहले पढ़ें और उसके बाद कोई भी चीज़ है उसमें सर्च करने के बाद समझ के उसके बाद ही कोई चीज़ अगर हमसे पूछेंगे तब हम उसको आंसर देने में थोड़ा अच्छा फील करेंगे। तो मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।